वेल्कम पर दिए सेवन कोर्स और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं बाने एक पहचान है जब आपको सौर्ट एरे दिया होता है कहीं भी सौर्ट एरे दिया वाउस के अन्दर आपको ऊपरेशन करना है तो दिमाग में घंटे मचने चाहिए कि यहां पर हो सकता है बाने search लगेगा तो आज हम binary search के basics के बात करने वाले हैं इसके बाद आने वाली वीडियो के अंदर binary search के कुछ questions भी देखेंगे, advance questions भी देखेंगे, binary search के अंदर start करते हैं तो जब भी आपको sorted array दिया गया तो binary search के आप वहाली index return कर दोगे लेकिन इस तरीके के अंदर आपको इसके अंदर आपको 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 प्रफॉर्म करने पड़ रहे हैं तो आप प्रफॉर्म कर रहे होगे लेकिन वहीं पर binary search इसके उपर बहुत ही बड़ी optimization है आप देखरो आपको आपको प्रफॉर्म करने पड़ रहे हैं वन मिलियन दस लाख operation अगर आपको कोई element ढूणना है sorted array के अंदर वहीं पर अगर आप binary search से करते हो इसे तो binary search इसको कर देगा लॉग बेस टू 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 सम्थिंग होता है यह बहुत ही कम operations होता है कितने ह है और log base to 10 कितना आता है आपका होता है यह 3.22 सम्थिंग होता है यह कितना आएगा यहां पर आराओ 19 पॉइंट सम्थिंग सम्थिंग आजा गई तो आपके अराओं 20 operations के अंदर यह element ढूण लेगा अगर 10 पॉपर 6 numbers भी होंगे वहीं पर आगर आप नॉमली चल रहे होते तो आप 10 पॉपर 6 operation 10 लाग operation लगा रहे होते हैं यहां पर 20 operation में आपका काम हो जाएगा ठीक है तो काफी बड़ी optimization आपको दिख रही होगे यहां पर समझते हैं binary search काम कैसे करता है और किस तरीके से यह यह वाली optimization ला रहे है यह log n के अंदर कर रहा है वो किस तरीके से कर रह middle element ठीक है middle index या फर middle element ढूणने का try करते हो यह low और high जो है वो current lowest और highest index है जिसके नदर हम search कर रहे है तो currently हम search कर रहे है 0 से लेकर 5 के बीच में तो low होगा हमारा 0, high होगा हमारा 5 ठीक है तो इसके अंदर से हम ढूणने के middle element कौन सा है middle index कौन सी है तो middle index निकालते है low plus high by 2 यह हम इस वाले index पर याएंगे और हम चैक करेंगे सबसक्राइब हमें 7 एक्वाला element के इकौल है if a of mid मतलब यह वाला element है वह हमारी key के एकौल है 7 के एकौल है तब तो हम return कर दिए हमें element मिल गया हमारा तो यह लेकिन इकौल निया यह element 7 के निया है तो हम बोलेंगे हमें element मिला निम्लेगा है तो अगर हम इसमिडल से बड़ा है तो पक्की बात है तो आप पोए आरे के धंकर कर से हैं कि चाना ही ठिसकार कर दूगे है है कोईज सब्सक्राइब करो आपको 10,000 नमर दे रखें मैंने ठीक है दस आपको पता है वह दस आर के दस आर नमबर सॉटिट है तो आप मिडल अलमेंट पर जाओगे आप चेक करोगे कि जो में धून पहले step के अंदर यह आपने half numbers उड़ा दी अपने सर्च में से तो यहीं पर वह login वाली optimization आयती है इसके अंदर तो अगर आपको मिला element तो ठीक है नहीं मिला तो आप right side ढूनने लग जाओगे तो यहां पर हमें नहीं मिला तो लेकिन यहां पर अगर नहीं मिला तो हम क्या करें करेंगे if key is greater than a mid हाँ ऐसा तो है की जो है वह हमारी 7 है और वह a mid 3 है तो 7 is greater than 3 तो यह हो रहा है अगर ऐसा है तो हम repeat करेंगे ठीक है repeat करेंगे और आप बोल देगे कि अब जो low है ना वह mid plus 1 हो जागा ठीक है तो हम इतना तो पता कि इतने में मिलेगा नी right तो हम इतने में मि हो तो हम चैकरेंगे इतने से इतने की बीच में ठीक है तो mid plus 1 से लेकर high की बीच में चैक करेंगे तो हमारा repeat करेंगे हम इसे और हम low बोलने कि अब low जो है वो है mid plus 1 और अगर ऐसा भी नहीं था तो यहाँ पर आएंगे और हम चैक करेंगे क्या if key is greater than a mid अगर ना बराबर है ना बड़ा है तो हो सकता है key is less than a mid d होगा तो अगर ऐसा होगा तो आप repeat करोगे अगें आप बोलोगे कि जो मेरे element ढूणना है ना वो मेरे mid element से छोटा है मतलब इस से छोटा है सब्सक्रों किसी key के लिए सब्सक्रों आपको minus 4 या minus 5 कुछ भी search करना था तो उस case में तो इतना सा करोगे आप इसको बाद आप repeat कर दोगे और यह repetition चलता रहेगा आपका अब जैसे हमें 7 रूणना था और जो आप 7 को चलाते है इसके अंदर क्याश चलेगा low पहले था 0, high था 5 हम पहले step पर है हमारा mid निकला 0 plus 5 by 2 which is 2 इस mid के लिए हमने check किया mid payment नहीं मिला हमें हमें पता है कि वो इस side है तो हमने low कर दिया 2 plus 1 which is 3 तो हमारा low है 3 high है 5 मतलब इतना हमारा search pace है अब तो अगें हम मिड ढूनेंगे मिड होगा 5 plus 3 by 2 which is 8 by 2 which is 4 ठीक है मिड होगा हमारा 4 तो हम 4 इंडेक्स पर आगे चेक करेंगे अब अगें जो दस्यार में से पांच यार नमबर बचे थे ना उन पांच यार नमबर के अंदर भी अगें center ढूनें का try करोगे और आप अगें repeat करोगे वही process तो यह है बाइं रिसर्च ठीक है तो अब इस वाले element पर जाएंगे हम 10 वाले element पर क्या 10 वाले element इस mid वाले key के element के ब्राबर है तो ऐसा नहीं है 10 जो है वह 7 के ब्राबर नहीं है इसका मतलब यह वाले element तो नहीं है यहां तो left side होगा या right side होगा तो left side चेक कर अब हमारा low भी 3 है high भी 3 है मतलब low भी यहां पर है high भी यहां पर है mid डूनेंगे mid आएगा हमारा 3 3 plus 3 by 2 which is 3 तो mid पर हमें element मिल जाएगा ही ठीक है तो आप देखो यहां पर मैंने तीन स्टेफ लगाए और मुझे सेवन्थ मिल गए यहां पर ऐसे अगर बहुत सारे element होंगे तो उसके अंदर आप जो मैं आपको बताया करने पड़ेंगो ट्वेंटी आपको करने पड़ेंगो ट्वेंटी आपको मिल जागा element कही है यहीन होती हैको अब जड़ा सा ही तो यह पर यहीं पर टरीक है से किया इसके बाद हमरी करprovिशर होँ ठीक है ठीक है का अब कर सकते हैं लेकिन हम देखें कैसे iterative तरीका थोड़ा fast होता है थोड़ा better होता है तो यहां पर हो क्या रहा है पहले हमना low equals to zero high equals to a dot length minus one तो हमें यहां से लेकर यहां तक के बीच में element find करने हैं तो low होगा हमारा और high होगा हमारा array की length जो है उसमें से एक minus कर देंगे जैसे यहां पर 6 element थे तो 5 हमारा high था तो while low is less than equals to high जब तक यह condition true है तब तक हम अंदर जाएंगे और check करते रहेंगे पहला step था हमारा mid निकालने तो mid होगा हमारा low plus high by 2 उसके हम चेक करें क्या middle element ही की के बराबर है अगर अगर ऐसा है तो return कर दो middle element हमें पहले ही मिल गया तो वहीं से return कर दो ठीक है अगर नहीं मिला तो हमें अब आगे बढ़ना है अगे कैसे बढ़ना है हम चेक करने हैं जो हमारा find करने जो element जो हमें ढूंडन है वो greater than a mid अगर ऐसा है तो इसका मतलब हमारा dobrze – अगर बड़ी भी नहीं है तो इसका मतलब की कर देंगे कभी अगर ऐसा हो जाता है इस पूरे लूप में कि आपका low जो है वो high से बढ़ा हो जाए ऐसा हो सकता है और लो आपका high से बढ़ा हो गया इसका मतलब आपका element नहीं है इसा एक अंदर present तो उस case में हम return कर देंगे minus 1 ठीक है तो उस case में हम y loop से बाहर निकल जाएंगे return कर देंगे minus 1 सब्सक्रों यह वाला case देखते हैं जहां पर minus 1 कर रहे हैं सब्सक्रों इसके अंदर हम ढूंद रहे हैं 5 ठीक है की हमारा है 5 तो 5 हमें दिख रहे हैं इस एरे के अंदर कहीं present नहीं है लेकिन देखते कैसे डूंदने का try करेंगे से हम 5 नहीं सब्सक्रों लेफ्ट सब्सक्रों है वो बड़ी है a mid से तो 2 is not greater than 3 इसका मतलब else मा जाएंगे high cost to mid minus 1 तो हमारा high पहले 5 था अब high हो जाएगा mid minus 1 which is 1 ठीक है mid हमारा 2 है तो 2 minus 1 which is 1 तो हमारा low हो जाएगा 0 high हो जाएगा 1 तो low 0 है high 1 है अब low plus high by 2 which is 0 plus 1 by 2 which is 0 तो यह हो जाएगा हमारा middle element हम इसके साथ चेक करे है तो हम चैक करेंगे right-side में मतलब पहले हैं यहाँ पर search कर रहे हैं यहाँ से यहाँ पर आगए अब इससे यहां तक मतलब इधर से इधर तक चैक करेंगे तो हमारा low होगा धेक वाँड प्लस वन फेक्ट मेंटल एल्मेंट के बराबर है मिडल मेंट हमारा मैनस वन और यह मारी थू है तो यह बराबर नहीं है हम की जो है वह फ्रित में 500 यहां हम यहां टूहोग को दो इसका मतलब तू को ये वाला समझ में आगया हो upp इसके बाद अब देखते हैं कि हमारा रिकर्सिवली कैसे पूरी पूरी चीज़ हो लिए सकते हैं तो इसको समझ लेता है कैसे गया मैंने तो इसके अंदर मैं पैरामेटर रूज एक्ष्रा लिया है यह तो पहले भी थे लेकिन अब बने लो और यह दो इंडेक्स भी ले लिए हैं पहले सी ठीक है तो जब हम इसको कॉल करेंगया फर्स्टाइम तो लौ होगा हमारा जिरो और है हॉगा हमारा ले ने fasten से और अंदर आएंगे हम सबसे पहले हम लिखते हैं बेस कंडिशन बेस कंडिशन कभी चुगी जो हमारा लो फ्लेस घृटर ने अ अगर एसा कभी होगा तो इसका मतलब अगर अगर आप यहां पर लगाने को जुरूत नहीं है तो भी लगाने को जुरूत नहीं है तो if keys greater than a mid अगर हमारा जो element है वो right side present है अगर key जो है वो greater than a mid है इसका मतलब left side तो element present नहीं है हमारा तो उस case में हम इस function कॉल कर देंगे binary search वाले function को लेकिन इस वार हम बोलेंगे जो आपका low है वो हो जागा mid plus 1 ठीक है binary search हमने call किया हमने pass किया इसके अंदर a array हमने pass किया किया array में search करेगा ठीक है तो इसरी के से binary search call काम कर रहे है आप है अगर ऐसा भी नहीं है तो obviously third condition बसती है अगर बराबर भी नहीं है greater than भी नहीं है तो obviously less than है और अगर less than है तो उस case में हम यह वाली call कर देंगे binary search इसका मतलब element हो हो सकता है left side present हो पक्की बात है right side present नहीं है तो उस left side के लिए left side के लिए चेक करना है तो mid minus 1 करना पड़ेगा high को ठीक है तो इतने पार्ट के लिए दुबार से binary search call हो जाए रहा है तो बागे सब तो इसको recursive leap of faith तो छोड़ देना है इसको जड़ा ड्रायरन कर लेता है key equals to 11 वाले case के लिए कि यहाँ पर key हमारी 11 है तो कैसे ह हम इसको find करेंगे हमें मिलना चाहिए कि index number 5 element present है चला के देखते हैं समसे पहले हमने binary search call किया तो मैं यह पर लिख देता हूं B S लिख देता हूं ठीक है तो मैं इसके अंदर बस element लिख रहा हूं lower high ठीक है तो low हमारा इस time पर है 0 और high है हमारा 5 ठीक है तो मैं binary search call कर रहा हू 0 और 5 पास कर रहा हूं तो mid आएगा हमारे यहां से निकलके 0 plus 5 by 2 which is 2 तो mid आएगा हमारा 2 हम चेकर है 2 वाल element के बड़ाबर 11 तो dual element के बड़ाबर नहीं है क्या key बड़ा है a mid से तो हम call कर देंगे binary search वाले function को तो यहां से हम binary search call करेंगा again इस बार हमारा जो low होगा वो जाग 3 3 3 से लेकर 5 के लिए binary search हमने दुबार से call कर दिया अब अगेर हम mid निकालेंगे mid आएगा हमारा 3 plus 5 by 2 which is 4 4th element के लिए 4th element के बड़ाबर है तो 4th element के बड़ाबर भी नहीं है तो क्या key is greater than a mid तो key है हमारी 11 और which is greater than mid ठीक है 10 से बड़ी है तो हम इससे दुबार से call करेंगे अब binary search वाले function को low हमारा again increment हो जागा low हो जागा mid plus 1 which is 5 high भी हो जागा 5 ठीक है तो low भी 5 है आप mid निकालेंगे mid भी 5 है हम चेक करेंगे middle element के बड़ाबर है तो हाँ middle element के बड़ाबर है key is equals to 11 ठीक है तो हमें यहाँ पर element मिल गया और हम return कर देंगे यहां से return करेंगे 5 तो यह यहां पर call किया था तो यह भी return करेंगा यह भी return करेंगा पिछले वाले element को तो यह भी 5 return करेंगा ठीक है और फिर यह भी finally 5 return कर देगा जहां से main function को यहां से 5 index मिल जागा तो यहां पर देख रहो इस तरीके से recursive stack बनता जा रहा है यह recursive calls है पहले यहां पर यहां पर यहां युख हो रहा है auxiliary space हो जो की अंदर कहीं भी use नहीं होड़ता यहां पर लेकिन के अपर step हो रहा है तो आप बोलो कि आपक स्टेक होरा है तो जितने यहां पर operation होगे उतना हीm पर स्टेक हो रहा है और मैंने ऊपको शुरुआत його शुरुआ था कि कि इसी भी binary search के अंदर आपके log n operation perform होते हैं तो इसके अंदर atmost log n recursive call होंगे तो recursive stack के अंदर atmost log n elements होंगे एक time पर ठीक है तो recursive stack के अंदर आपके log n element होंगे तो इसलिए यहाँ पर space use होगा वो log n space use होगा ठीक है लेकिन यह सिर्फ recursive case के अंदर है अगर आप iteratively करोगे तो और time complexity nical कहेगी इसलिए हम कहते है कि recursion से अच्छा होता है iterative क्योंकि recursion के अंदर आप एक overhead लगा रहे हो ठीक है एक memory के ओपर overhead लगा रहे हो और साथ में computation का उपर भी overhead लगता है तो थोड़ा slower भी होता है इसलिए हम prefer करते हैं हमेशा कि iterative तरीके से करेंगे binary search अगर आएग तो जरा time complexity को देख लेता है log n कैसे आ रही है तो हमें already पता है कि हर बार हर step पे हम क्या करते हैं एक part को एक half part को discard कर देते हैं पूरा पूरा half search space हम खतम कर देते हैं उसों equation से ही उड़ा देते हैं हर बार तो अगर आपका इतना बड़ा array था suppose करो n size का array था तो पहले step के time पर आपने right side वाली पूरे part को रणा देया तो आपके पास n by 2 elements पसे थी टो first step के बाद आपके पास सिर्फ ग्यारत है n अगले step के पास पर और आपके बास P इतने elements बचेंगे और यह आपका 1 के बराबर होगा यहां से अगर आपके निकालने का ट्राइब करोगे तो यह आएगा आपका क्योंकि हरब हम अपने बात करते हैं और इसके तरिटानाया कि आती है अधी लोगन लॉगन क्योंकि हर बार हम अपने सैंपल स्पेस को सर्च स्पेस को एक बचेगा वहां पर हमें अगर अच्छी बात हैं यह नहीं था अगर यह वाली वीडियो पसंद्न आई तो लाइक कर देना कर देना चलकर सब्सक्राइब मैं भुंग आपस नेक्ट वीडियो कें रहे चलते हैं